Hello friends, welcome back to my channel. देखिए फ्रेंड्स, आज हम बनाएंगे कान्हाजी के लिए ब्यूटीफुल से जैकेट और ये बनाना बहुत ईजी है। देखिए बिल्कुल सीधा सीधा हमने यहाँ पे बनाया हुआ है, सीधी पट्टी से ही हमें ये बनाना है। और इसमें देखिए हमारे कॉलर की भी शेप आई हुई है और इस तरीके से आप आराम से कान्हाजी को पहना के यहाँ पे एक टिच बटन भी लगा सकते हैं। तो ये हमने पाँच नंबर कान्हाजी के लिए यहाँ पे बना रखी है, छः नंबर कान्हाजी को भी आराम से आ जाएगी। आप कोई भी हल्की फुल्की, जैसे सर्दी हो रही है, आती सर्दी जाती सर्दी के लिए आप इस तरीके से कान्हाजी के लिए जैकेट बना सकते हैं। चलिए बनाना स्टार्ट करते हैं, बना लेते हैं कान्हा। ये देखिए फ्रेंड्स, आज की ड्रेस बनाएंगे हम हल्की सर्दी के लिए कान्हाजी के लिए। और ये मैंने बेबी सॉफ्ट वूल लिया और ये नॉर्मल हमारी बेबी वूल है। तो चलिए बनाना स्टार्ट करते हैं। इसके साथ मैं यहाँ पे बारह नंबर का क्रोशिया हुक यूज करूँगी। ये देखिए हमने यहाँ से लूप बना लिया और ये हमने यहाँ से क्रोशिया हुक में डाल दिया। अब इसे थोड़ा सा हमें यहाँ से खींच देना है, इतना मूव करें हमारा क्रोशिया हुक जो अच्छे से यहाँ से मूव हो सके। अब हम यहाँ पे चेन लेंगे। देखिए एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस ग्यारह बारह तेरह चौदह पंद्रह सोलह सत्रह। ये देखिए हमने यहाँ पे सत्रह चेन ले ली है। अब देखिए हम यहाँ से एक दो तीन, तीन चेन छोड़ेंगे और चौथी चेन में एक डबल क्रोशिया करेंगे। हमने एक डबल क्रोशिया किया, फिर नेक्स्ट चेन में डालेंगे एक डबल क्रोशिया किया, फिर नेक्स्ट चेन में डालेंगे डबल क्रोशिया करेंगे। सभी चेन में से ऐसे ही हमें एक एक बार डबल क्रोशिया कर लेना है। ये देखिए हमने यहाँ पे सभी चेन में से एक एक बार डबल क्रोशिया कर लिया है। अब हम नेक्स्ट रो पे एक दो तीन, तीन चेन लेंगे। तीन चेन लेके हमने नेक्स्ट चेन में डालेंगे क्रोशिया हुक और एक डबल क्रोशिया कर देंगे। फिर नेक्स्ट चेन में डालेंगे एक डबल क्रोशिया कर देंगे। ऐसे ही हमें सीधा सीधा बुन लेना है सभी चेन में से एक एक बार डबल क्रोशिया लेके। ये देखिए हमारा ये रो भी पूरा हो गया और जो स्टार्टिंग में हम तीन की चेन छोड़ते हैं उसमें से भी हमने एक डबल क्रोशिया ले लिया है। फिर हमें तीन चेन लेनी है। इस रो में भी हम सभी चेन में से एक एक बार डबल क्रोशिया लेंगे। ये देखिए हमने नेक्स्ट चेन में डाला एक डबल क्रोशिया। ऐसे ही हम यहाँ पे दो तीन रो बना लेंगे। सीधी सीधी बस हमें यहाँ पे पट्टी बनानी है। चलिए मैं बना लेती हूँ। ये देखिए फ्रेंड्स, हमने यहाँ पे एक दो तीन चार पाँच छः, टोटल हमने यहाँ पे छः रो बना लिया है। अब इसके बाद देखिए हमें यहाँ से एक दो तीन, तीन चेन लेनी है। अब देखिए टोटल हमारे पास यहाँ पे दो चार छः आठ दस बारह चौदह और एक पंद्रह। पंद्रह को हम तीन से डिवाइड करेंगे तो हमारा पांच डबल क्रोशिया आएगा। अब हम क्या करेंगे, ये भी एक डबल क्रोशिया काउंट हो गया। नेक्स्ट चेन में डाला एक डबल क्रोशिया, ये तीन डबल क्रोशिया, ये चार और ये पाँच। इसमें हमें एक और ले लेते हैं, छः डबल क्रोशिया हमने यहाँ पे बुन लिया। अब हम क्या करेंगे, इसको यहीं से घुमाएंगे, एक दो तीन, छः डबल क्रोशिया के ऊपर हमें छः डबल क्रोशिया ही बना देने हैं। ये दो हो गया, तीन, चार, पाँच, और जो स्टार्टिंग में तीन का चेन लेते हैं इसमें भी हमें एक डबल क्रोशिया लेना है, ये भी एक डबल क्रोशिया ही हमारा काउंट होता है। तो हम छः के ऊपर छः डबल क्रोशिया यहाँ पे बनाते जाएंगे। ऐसी लंबी सी रो थोड़ा सा बना लेते हैं। ये देखिए फ्रेंड्स, हमने यहाँ पे छः डबल क्रोशिया, छः रो हमने यहाँ पे बनाई है और छः रो हमने यहाँ पे इस पट्टी में भी बना लिया। अब हमें यहीं से धागे को अपना कट कर देना है। अब हम क्या करेंगे, यहाँ से हम जो स्टार्टिंग का डबल क्रोशिया है वहाँ से क्रोशिया हुक डालेंगे, यहाँ से हम अपना दूसरा तरफ भी धागा जोड़ लेंगे, नॉट लगाएंगे, नॉट लगाने के बाद यहाँ से धागा निकाल लेंगे, एक दो तीन, इतना कर लिया हमने यहाँ से। और अब हम यहाँ से ये देखिए नेक्स्ट चेन में डालेंगे क्रोशिया हुक, एक डबल क्रोशिया किया, नेक्स्ट चेन में डाला एक डबल क्रोशिया। देखिए टोटल हमारे यहाँ पे एक दो तीन चार, चार डबल क्रोशिया हो गया। ये साथ के साथ हमें धागा भी एडजस्ट करना है, ये पाँच और ये छः, एक दो तीन चार पाँच छः। अब ये वाली छः चेन, छः डबल क्रोशिया के ऊपर छः डबल क्रोशिया हम ऐसे ही पांच रो और बना लेंगे। एक रो हमने यहाँ पे बना लिया, जैसे इस तरफ बनाई है वैसे ही हम दूसरी साइड भी बना लेंगे। ये देखिए हमने यहाँ पे पूरा बना लिया है, छः रो हमने यहाँ बनाई है, छः रो हमने ये छः छः डबल क्रोशिया लेके बनाया हुआ है। हम यहाँ पे थोड़ा सा आउटलाइन करेंगे। आउटलाइन करने के लिए आप कोई भी कंट्रास्ट कलर ले सकते हैं। अब ये जो हमारे स्टार्टिंग की जो हमने ये चेन, चेन लेके स्टार्ट किया है, यहीं पे हमें क्रोशिया हुक डालना है। ये नॉट लगाएंगे यहाँ से, नॉट लगा ली और ये चेन हम यहाँ से निकाल लेंगे। ये हमने यहाँ से ज्वाइन कर दिया। इसके बाद एक दो तीन चार, एक चेन हमने पहले ले ली, तो टोटल हमारे यहाँ पे पांच चेन हो गई है। ये डबल क्रोशिया की रो और ये वाली जो नेक्स्ट वाली है, इसको छोड़ के दूसरे वाली के कोने में हमें यहाँ पे ऐसे सिंगल क्रोशिया कर देना है। फिर हमने यहाँ से एक दो तीन चार पाँच, ये वाला डबल क्रोशिया छोड़ेंगे और नेक्स्ट वाले में एक सिंगल क्रोशिया कर देंगे। एक दो तीन चार पाँच, ये वाला डबल क्रोशिया छोड़ेंगे, नेक्स्ट वाले में सिंगल क्रोशिया कर देंगे।
ऐसे ही हम यहाँ लास्ट तक करते हुए आएंगे। चलिए मैं इतना कर लेती हूँ, लास्ट तक कर लिया है। अब हमने यहाँ पे पांच चेन लिए, ये जो लास्ट वाला लूप है यहाँ पे हम एक सिंगल क्रोशिया कर देंगे। अब इसके बाद हमने यहाँ से तीन चेन लेनी है, एक दो तीन, तीन चेन छोड़ के डबल क्रोशिया की, और ये हमने यहाँ पे सिंगल क्रोशिया कर दिया। एक दो तीन, ये छोड़ेंगे, एक दो तीन, देखिए एक दो तीन, तीन डबल क्रोशिया छोड़ा हमने। साइड में हमने पांच पांच चेन छोड़ी है और यहाँ जहाँ हमारी सीधी सीधी रो बनी है यहाँ पे हमें तीन चेन छोड़नी है। तीन चेन ली, लूप में डाला, सिंगल क्रोशिया किया, एक दो तीन चार। अब स्टार्टिंग में देखिए लास्ट में हमारा एक दो तीन चार पाँच आ रहा है, तो हम क्या करेंगे, चार चेन लेके चार लूप छोड़ेंगे और एक सिंगल क्रोशिया कर देंगे। इस तरीके से इसे एडजस्ट कर देंगे। अब देखिए हमारी साइड वाली लाइन आ गई, तो फिर से हमें पाँच पाँच चेन लेनी है, तीन चार और ये पाँच। दूसरा जो हमारा डबल क्रोशिया का लूप है वहाँ पे हमने एक सिंगल क्रोशिया कर दिया। फिर हमने यहाँ से पाँच चेन ली, ये डबल क्रोशिया छोड़ा और जो दूसरे डबल क्रोशिया का कॉर्नर है वहाँ पे एक सिंगल क्रोशिया कर दिया। तो इसी तरीके से हमें तीन चार पाँच कॉर्नर पे किस तरीके से टर्न करना है मैंने वो बता दिया है। ऐसे ही हम करते हुए यहाँ तक आएंगे, यहाँ से यहाँ तक। चलिए मैं थोड़ा सा आउटलाइन कर लेती हूँ। ये देखिए हम यहाँ तक आ गए हैं। ये हमने ऐसे ही सीधा सीधा पांच चेन लेके डबल क्रोशिया किया, सिंगल क्रोशिया। अब हमारे देखिए नेक पे हमने यहाँ पे बीच में चार डबल क्रोशिया स्किप करे हैं, तो ये हमारा कॉर्नर का पॉइंट है। तो हम क्या करेंगे, देखिए जो बीच के डबल क्रोशिया हैं चार, हम ये दो डबल क्रोशिया छोड़ के सीधे चार चेन लेके यहाँ पे सिंगल क्रोशिया ऐसे कर देंगे। फिर हम यहाँ से एक दो तीन चार, चार चेन ली हमने, और चार चेन ले जाने के बाद ये दो डबल क्रोशिया है, तो हमारा ये जो नेक्स्ट वाला लूप है उसमें हम ऐसे सिंगल क्रोशिया कर देंगे। अब हमारा बस हमें पांच चेन लेनी है, दूसरे डबल क्रोशिया पे सिंगल क्रोशिया कर दिया, तीन चार पाँच। अगर आपकी एक दो चेन कम ज़्यादा भी होती है तो आप इसे एडजस्ट कर सकते हैं, ऐसा नहीं है कि कोई दिक्कत होगी। अब देखिए हमने यहाँ पे तीन चेन ले लिया, तीन चेन लेने के बाद ये जो कॉर्नर वाला लूप है यहाँ पे एक सिंगल क्रोशिया कर दिया। थोड़ा सा जहाँ पट्टी होती है हमारी यहाँ पे हमने चेन कम करके ले लिया है। यहाँ पे हमारे पूरे पाँच पाँच डबल क्रोशिया की पाँच पाँच चेन की ऐसे लूप आ गए हैं। अब हमारे फिर से हमने यहाँ पे तीन चेन लेनी है, एक दो तीन, क्योंकि हमारे यहाँ पे बीच में देखिए चार डबल क्रोशिया बचे हैं, एक दो, इसको छोड़ेंगे यहाँ पे और तीन चेन लेके यहाँ पे सिंगल क्रोशिया कर दिया। फिर हम यहाँ से तीन चेन लेंगे, ये दो डबल क्रोशिया हमारे बचे हैं और यहीं पे ले जाके हमें ये स्लिप स्टिच कर देनी है। एक बार ये लूप में डालेंगे पिंक वाले में और ये स्लिप स्टिच कर दिया। तो ये हमारा देखिए इस तरीके से पूरा बन के आ गया। हमारी आउटलाइन यहाँ पे बहुत अच्छे से बन के आ गई है। ये देखिए अब यहाँ से हम अपना ये वाला धागा कट कर देंगे।
हमने यहाँ से कट कर दिया, एक्स्ट्रा धागों को भी हमें कट करना है। अब हम यहाँ से अपना येलो कलर का धागा लगाएंगे। देखिए ये जो लूप है हमारा, इसी में से येलो कलर का धागा लगा लेंगे। नॉट लगाई, ये धागा हमने यहाँ से जोड़ दिया। यहाँ से फिर हमें तीन चेन लेनी है। ये धागा, ये पिंक वाला भी हम यहाँ से एडजस्ट करेंगे। अब इसी लूप पे हमें वर्क करना है। ये हमने यहाँ पे एक डबल क्रोशिया किया, ये दो, तीन, चार, ये देखिए चार डबल क्रोशिया हो गया। पहले हमारी तीन की हमने चेन ली है तो हमारे यहाँ पे टोटल पांच डबल क्रोशिया हो गया। एक डबल क्रोशिया हम यहाँ पे और लेंगे, तो पांच चेन के लूप पे हमने छः डबल क्रोशिया कर दिया। अब हमारा जो नेक्स्ट वाला लूप है इसमें हमें छः डबल क्रोशिया करना है। एक बार किया, दो बार, तीन, चार, पाँच और ये छः। ये देखिए अभी हमारी पाँच पाँच चेन है यहाँ तक, सभी पे हमें छः छः बार डबल क्रोशिया कर लेना है। ये देखिए हमारा यहाँ तक हो गया है, पाँच चेन पे हमने छः छः डबल क्रोशिया ले लिया। अब हमारा यहाँ पे देखिए चार डबल क्रोशिया लिया हुआ हमने, चार सॉरी तीन चेन ली है, तो ये जो तीन चेन का लूप है इसमें हमें चार डबल क्रोशिया करना है। देखिए एक बार किया, दो, तीन और ये चार, चार हमने यहाँ पे डबल क्रोशिया कर दिया। अब नेक्स्ट लूप पे डालेंगे, जहाँ हमने तीन चेन का लूप लिया वहाँ पे चार डबल क्रोशिया करेंगे, और जहाँ पांच डबल क्रोशिया, ओ सॉरी पांच चेन लिए वहाँ पे छः डबल क्रोशिया लेंगे। जितनी भी चेन है उससे एक डबल क्रोशिया हमें एक्स्ट्रा ही रखना है। ये देखिए ये हमने चार डबल क्रोशिया कर दिया। ऐसे ही हम ये पूरा रो कंप्लीट करेंगे। साइड में हम छः छः डबल क्रोशिया ले लेंगे और ये जो छोटी पट्टी है हमारी उस पर हम चार चार डबल क्रोशिया ले लेंगे। चलिए मैं इतना कर लेती हूँ। ये देखिए फ्रेंड्स हमारा ये पूरा रो कंप्लीट हो गया। अब हम क्या करेंगे, यहाँ से जहाँ से हम तीन चेन लेके स्टार्ट करते हैं वहीं से एक स्लिप स्टिच कर देंगे। एक बार नेक्स्ट चेन में डालेंगे, स्लिप स्टिच कर देंगे और धागे को यहाँ से कट कर देंगे। ये देखिए हमारा यहाँ पे इतना काम हो गया। अब हम यहाँ से अपने दूसरे कलर का धागा जोड़ लेंगे, इस लूप में डालेंगे, कोई से भी लूप में डाल सकते हैं। यहाँ से धागे में नॉट लगाएंगे और ये यहाँ से लाके से लॉक कर देंगे। एक्स्ट्रा धागा भी हम बैक साइड में ले जाएंगे, दोनों ही धागे देखिए, येलो भी और अपना पिंक भी। यहाँ से हम लेंगे अब चेन, एक, दो और ये तीन। यहाँ से एक डबल क्रोशिया, दो डबल क्रोशिया और तीन डबल क्रोशिया, तीसरे लूप में ले जाके एक सिंगल क्रोशिया कर देंगे। फिर यहाँ से एक, दो, तीन, और ये चार। पहले हमने एक चेन यहाँ पे ली थी, फिर तीन चेन ली थी, टोटल हमने यहाँ पे चार चेन ले लिए। फिर इसके बाद हमने एक दो तीन, तीन डबल क्रोशिया के बीच का जो लूप है उसमें डालेंगे क्रोशिया हुक और यहाँ से सिंगल क्रोशिया कर देंगे। एक दो तीन और ये चार, फिर एक, ये देखिए एक दो तीन, तीसरे जो डबल क्रोशिया का लूप है उसमें एक सिंगल क्रोशिया कर देंगे। ऐसी हमें ये पूरी रो कंप्लीट करनी है। एक दो तीन, जहाँ भी आपका तीसरा डबल क्रोशिया का बीच का लूप आए वहाँ पे ऐसे सिंगल क्रोशिया कर देंगे ऐसे। ये देखिए फ्रेंड्स हमारा यहाँ लास्ट तक हमने ऐसे ही बना लिया है। अब हमने यहाँ पे चार चेन लिए हैं, ये लास्ट के लूप में हमें स्लिप स्टिच कर देनी है। एक बार इस वाले लूप में लाएंगे, स्लिप स्टिच कर देंगे और बस हमें यहीं से धागे को कट करके निकाल देना है। अब ये एक्स्ट्रा धागों को हम यहाँ से अंदर ला के एडजस्ट करके कट कर देंगे। तो ये देखिए हमारा कान्हा जी का ड्रेस बनके रेडी हो गया है। अब ये देखिए हमारा यहाँ पे पूरा जैकेट बन गया है। अब इसे बस हमें थोड़ा सा टक करना है जिससे कि हमारी ये जैकेट की शेप आ जाएगी। अब हम बस यहाँ से देखिए थोड़ा सा यहाँ पे टक करेंगे। ये हमारे दो लूप है, इसको हम छोड़ देंगे और ये हम सीधी साइड से ही देखिए टक करेंगे ऐसे। बहुत ज़्यादा दूर तक हमें टक नहीं करना। और ऊन में आप धागे से मैचिंग का धागा ले लेंगे तो यहाँ पे पता भी नहीं चलेगा कि आपने यहाँ पे स्टिचिंग की हुई है। बस हमें इतना ही टक करना है। ये हमने यहाँ से कर दिया, ऐसे हम इस साइड से भी कर देंगे। थोड़ा सा ही करेंगे, बस ज़्यादा नहीं करना है। सीधी साइड से करेंगे जिससे कि हमारा ये डिज़ाइन भी पूरा उभर के आएगा। ये देखिए बिल्कुल पता नहीं चल रहा हमने मैचिंग के धागे से स्टिच किया है तो कोई भी हमें पता नहीं चल रहा कि हमने यहाँ पे स्टिचिंग भी की है। अब ये देखिए जो हमारा डिज़ाइन है ये इस तरीके से हमारा डिज़ाइन बन के आ जाएगा। ये देखिए ये हमारा जैकेट बन के तैयार हो गया। इसे हम कान्हा जी को आराम से पहनाएंगे। ये हमारे पाँच नंबर के कान्हा जी हैं। पहनाना बहुत ईजी है। देखिए ये बस हमें इस तरीके से, जैसे हल्की फुल्की ठंड हो रही है, जाती हुई ठंड के लिए, आती हुई ठंड के लिए आप इस तरीके से कोई भी ड्रेस पहनाइए कान्हा जी को और उसके ऊपर ये जैकेट पहना दीजिए। और ये देखिए बैक साइड से भी बहुत अच्छे से हमारे कान्हा जी कवर हो जाएंगे। कॉलर हमारा ये इस तरीके से आ जाएगा।
तो ये देखिए हमारे कॉलर का शेप यहाँ से कुछ इस तरीके से आ जाएगा। और ये हमारे कान्हा जी के शोल्डर स्लीव बहुत अच्छे से यहाँ से कवर हो गए। देखिए ये देखिए थोड़ा सा ही हमने यहाँ पे टक किया है। तो ये हमारा इस तरीके से कॉलर आ गया है, इसको थोड़ा सा। तो ये हमारे आज की ड्रेस कान्हा जी की आपको कैसी लगी आप मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक कीजिएगा और चैनल को भी सब्सक्राइब कीजिएगा। फिर मिलते हैं ऐसे किसी वीडियो में, तब तक के लिए राधे राधे, हरे कृष्णा।